नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी। मैं विनय तिवारी एक बार फिर आपके अपने परिवार SSC adda247 में हार्दिक स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं और आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे और आप सभी लोगों ने अच्छे से पढ़ाई लिखाई की होगी, रिपब्लिक डे भी मनाया होगा। हाँ जी बेटा, मैं आ चुका हूं। असल में अभी एक सेशन में था, आप लोगों ने शायद वो देखा हो उस सेशन को कि अभी अब से मैं क्या कर रहा हूं, आप लोग भी सुन लो। अब से डेली मैं आप लोग के लिए ना एक 1:45 पीएम पे, क्या 1:45 पीएम पर डेली डेली मैं आप लोग के लिए एमटीएस के एमटीएस के जो पीवाईक्यू हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, डेट वाइज आप लोग को मैं डिस्कस कराऊंगा डेली 1:45 पे। ठीक है, डेली 1:45 पर आप लोग के लिए एक सेशन स्टार्ट किया। हाँ बेटा, क्वीट बिल्ला, हाँ जी सभी लोग आ जाइए। किरण, मौसम, स्माइली, काजल तिवारी, गुड आफ्टरनून बेटा, very good afternoon. Sonu Puri, Radhe Radhe बेटा, गुड आफ्टरनून। हाँ <laughs> बचा पाएगा। अच्छा <laughs> सोनू क्या करें यार बताओ। असल में क्या है, मैं आप लोग को देखो बताता हूँ, जब आ ही गया हूँ तो आप लोगों से बातचीत कर ही लेते हैं। असल में ना घर में शादी थी, तो अब शादी हो तो आप लोग जानते ही हो कि हम लोग को थोड़ी बहुत शादी तो अटेंड करनी पड़ेगी, घर खानदान में अगर रहना है तो तो उसी में चले गए थे, इस वजह से कुछ ऐसा हुआ। बाकी टेंशन मत लो। हाँ अब अब से रेगुलर बेसिस पर इवन सैटरडे भी आप लोग, सैटरडे संडे भी कोशिश करूंगा कि आप लोग की क्लास ली जाए। ठीक है, अब बराबर धुआं धुआं करेंगे हम लोग। तैयार हैं आप सभी लोग? हाँ किट्टू खुश रहो बेटा, विशाल पटेल खुश रहिए बेटा, राम राम बेटा, राम राम। हाँ तान्या दीक्षित, सुमित, अमन, रितेश, शिवानी, सभी लोग आ, को राधे राधे मेरी तरफ से, राम राम और सत श्री अकाल। ये सेशन बताइए डेली शुरू किया जाए, SSC एमटीएस के लिए है ये, बताइए क्या इस सेशन को डेली रखा जाए? मात्र 10 मिनट का, 10 से 15 मिनट, 10 मिनट का ये सेशन रखा करेंगे डेली। इस सेशन को भी करना शुरू किया जाए। डेट वाइज हम लोग चीज़ों को करेंगे। जैसे आज मैंने आप लोग अभी जाके देखिएगा सेशन मैंने किया था, जब ये क्लास खत्म हो जाएगी इसको देखिएगा तो आप लोग इससे पता चल जाएगा। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हम भी नहीं नहीं करनी अटेंड सिग्मा रूल। ये कौन है भैया, कौन सिग्मा रूल वाला आ गया, कूटा जाए। हाँ हम भी हैं। अच्छा शॉपिंग क्वीन, ठीक है, हाँ जी मेरे पड़ोसी हैं। कौन भैया?
मैं पड़ोसी हुआ, चलो ठीक है, तो पड़ोसी के होने के नाते आप लोग इस क्लास को भी अटेंड करेंगे। डन है। एक बार जल्दी से सब लोग कमेंट कर दीजिए कि हम सब लोग बढ़िया हैं सर, अच्छे से पढ़ाई लिखाई कर रहे थे, तो हम लोग इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। सभी लोगों को वेरी गुड आफ्टरनून। ऐप नहीं डाउनलोड किया डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपने SSC Adda 24/7 YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आज का जो हमारा टॉपिक है that is है डाइस। डाइस पर चलने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं मेरे दोस्तों कि मंथ एंड सेल चल रही है। अगर आप SSC एमटीएस का फॉर्म भर चुके हैं तो आप लोग के पास मौका है Y461, मेरा ये कूपन कोड है, इसको लगाकर महापैक से जुड़ने का, एमटीएस के महापैक से जुड़ने का, वो भी मात्र आठ सौ पचास रुपये में। और ऐप पर जो मेरी क्लास है वो शाम छः बजे आज लाइव होगी। ऐप पर ऐप पर शाम छः बजे, शाम छः बजे लाइव क्लास होगी, मेरी लाइव क्लास होगी। तो आप सब लोग जो है शाम छः बजे, अगर आपने महापैक ले रखा है एमटीएस का, तो शाम छः बजे आप मेरे से लाइव जुड़ पाओगे। समझ में आई बात? डन है। और अगर आप लोग SSC CHSL की तैयारी को फाइनल टच देना चाहते हो तो इस पर भी आ गई है डबल वैलिडिटी, इस पर भी आ गई है डबल वैलिडिटी, समझ रहे हैं ना। तो आप लोग जाइए और Y461 code लगाइएगा मेरा, और आप लोग को जो ये संजीवनी क्रैश कोर्स है ये अगले दो सालों के लिए मिल जाएगा। समझ में आ रही बात? तो चलिए फिर आज के लिए इतना ही रखते हैं, स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। और आज का जो हमारा टॉपिक था मेरे दोस्तों वो था क्या? डाइस। आज का जो हमने टॉपिक रखा है that is dice. और मैं आप लोग को बता दूं कल का तो जो टॉपिक रखा है that is calendar. कल का टॉपिक आप लोग की डिमांड थी, हाँ हाँ हाँ, आज हम लोग सीखेंगे डाइस। क्लियर है? तो देखो डाइस की अगर मैं बात करूं, क्वेश्चन तो आपके सामने है, उससे पहले मैं आप लोग को थोड़ी सी बातें डिस्कस करना चाहूंगा। आप लोग को पता है कि पासा यानी जो डाइस होती है, जो डाइस होती है यानी जो पासा होता है वो दो प्रकार का होता है। हाँ, पासा जो होता है वो दो प्रकार का होता है। पासा जो होता है वो दो प्रकार का होता है, कोई ब्लॉक नहीं है, बिल्कुल बढ़िया तरीके से। हाँ सर, मिक्स प्रैक्टिस सेट कितने बजे कराते हो? हाँ उसको बेटा अभी वो भी कराऊंगा, टेंशन मत लो, वो सुबह दस बजे चलता है आपका मिक्स प्रैक्टिस सेट जो होता है वो सुबह दस बजे कराता हूं मैं, ठीक है। टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। इसमें भी चार दिन टॉपिक वाइज होता है, दो दिन हम लोग प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। तो टॉपिक वाइज भी चीज़ों करते रहो, टॉपिक वाइज हम लोग प्रैक्टिस करते हैं यहाँ पर, ठीक है। स्माइली रेगुलर क्लास करनी है, कोई क्लास अब छोड़नी नहीं है। देखिए डाइस दो प्रकार की है, एक है आपका मानक पासा, एक है आपका मानक पासा जिसे हम लोग बोलते हैं स्टैंडर्ड डाइस, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं स्टैंडर्ड डाइस, और एक होता है आपका साधारण पासा, एक होता है साधारण पासा, जिसे हम लोग बोलते हैं ऑर्डिनरी डाइस या नॉर्मल डाइस भी कई लोग इसको बोलते हैं, कई लोग इसको नॉर्मल डाइस भी बोलते हैं, तो वो मतलब सेम है दोनों का। हाँ डन है। चलो अब ध्यान से देखना दोनों की क्या पहचान है। जैसे मान लो अगर कोई डाइस आती है, अगर कोई डाइस आती है तो आपको पता है उसकी तीन सतह तो आपको दिखाई देती हैं और तीन सतह आपको दिखाई नहीं देती हैं, क्योंकि टोटल जो किसी पासे में अगर सतह की बात की जाए तो टोटल सिक्स सरफेस, छह सतह होती हैं। कुल कितनी सतह होती है मेरे दोस्तों? छह सतह होती हैं, जिसमें से आपको तीन तो दिखती हैं और तीन नहीं दिखती हैं। तो जो नहीं दिखती हैं, हाँ रात वाली क्लास वापस से स्टार्ट कर लें बेटा, ये बड़ा टफ काम कहते हो तुम लोग, कोशिश करते हैं, अभी देखते हैं। हाँ सोनम, सब लोग यही कह रहे हो। हम्म चलो देखता हूं, मैं कोशिश करता हूं। हाँ बेटा पापा को <laughs> चलो जाना, यहाँ आ जाइए। देखिए तो आप पहचान स्टैंडर्ड और ऑर्डिनरी में, मान लीजिए जो आपको तीन सरफेस दिख रही है, अगर उनमें जो नंबर है और जो ये, अगर किन्हीं दो सतहों का योग सात हो जाता है, क्या यदि किन्हीं दो सतहों का योग सात होगा तो वो पासा कहलाएगा साधारण पासा। जैसा कि ये देखो चार और तीन सात, अगर किन्हीं भी दो सतहों का योग सात हो गया तो वो पासा कहलाएगा आपका क्या, साधारण पासा, ठीक है। और अगर किन्हीं दो सतहों का योग सात नहीं हुआ तो वो पासा कहलाएगा मानक पासा। जैसे ये देखो छः चार दस आ गया, छः पाँच ग्यारह हो गया, और ये देखो पाँच चार नौ हो गया। कहीं पर भी सात मिला नहीं मिला, इसीलिए ये मानक पासा है। यहाँ देखो चार और तीन सात, कोई भी दो सतह का योग, वो ये दो सरफेस भी हो सकती थी, वो ये दो भी हो सकती थी, वो ये दो भी हो सकती थी, किन्हीं भी दो सतहों का योग सात हुआ तो वो कहलाएगा आपका साधारण पासा, और सात नहीं हुआ तो वो कहलाएगा मानक पासा। आई बात समझ में? ये इसलिए पहचानवा रहा हूं क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछा जाता है, और जिसका एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं और आप लोग मुझे बताने का कष्ट करिएगा कि इसका क्या आंसर आएगा। मुझे आप निकाल करके बता दो कि अपोजिट ऑफ अपोजिट ऑफ फाइव क्या होगा, यानी पांच के विपरीत कौन सा नंबर आएगा। हाँ यस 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 बिल्कुल, सभी लोग सेशन को शेयर करते जाइए और लाइक करते जाइए, ठीक है। हाँ एमटीएस के लिए बेटा, एमटीएस के लिए मैं एक छोटा सेशन लेता हूं। एमटीएस के लिए जो है वो 1:45 पीएम पर एक सेशन लेता हूं, 1:45 पीएम पर एक सेशन लेता हूं, 1:45 पीएम पर एक सेशन लेता हूं, ठीक है। हाँ डन है। चलो यहां आ जाओ, यहां पर देखिए, अब आपसे पूछा पांच के विपरीत बताओ और डाइस एक बनी है, अब क्या करोगे? तो अब ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए आपको ये पता होनी चाहिए कि डाइस है कैसी। तो आपने जैसे यहां देखा, क्या कहीं देखो सात मिल रहा है, देखो ध्यान से, पांच और तीन आठ हुआ, छह तीन नौ हो गया, छह पांच ग्यारह हो गया, कहीं भी सात नहीं मिला। और जब सात नहीं मिला तो आपने तुरंत बोला सर ये तो मानक पासा है, ये तो मानक पासा है। अब मानक पासे में कैसे विपरीत निकलता है वो आप लोग यहां समझ जाओगे, अच्छे से समझ लीजिए और करिएगा, ठीक है। अब बस पांच मिनट में सर कॉन्सेप्ट खत्म, फिर हम क्वेश्चंस पे आ जाएंगे। तो पांच में ऐसा क्या जोड़ें कि सात हो जाए, बताइएगा। तो पांच में ऐसा क्या जोड़ा जाए कि सात हो जाएगा, निकाल करके बताने तो। हाँ बेटा शिवानी, हाँ, पांच में ऐसा क्या जोड़ें कि सात हो जाए, तो आपने कहा दो, और यही देखो फाइनल आंसर है। तो ऐसे अगर आपसे किसी नंबर का अपोजिट पूछ लिया जाता है यहां पर, तो आप लोग आंसर निकाल सकते थे। देखो कैसे, छह में ऐसा क्या जोड़े सात हो जाए एक, पांच में ऐसा क्या जोड़े सात हो जाए दो, तीन में ऐसा क्या जोड़े सात हो जाए चार। ये लो आपका आंसर निकल के आ गया। समझ में आई बात? तो ये तरीका था, छह का पूछ लेता तो ये हो जाता, तीन का पूछ लेता तो ये। लेकिन ये कब, जब आपका जो पासा बना है वो मानक पासा होता तब। अगर वो मानक पासा नहीं है, चलो अगला बताना, अब बताना, तो तीन पांच और दो, तो दो के विपरीत, दो के विपरीत यानी दो के अपोजिट क्या आएगा, दो के अपोजिट क्या आएगा, और मैं चार ऑप्शन दे देता हूं, ठीक है। तो एक, हाँ, तीन, उसके बाद छह और D, C and D can not determine. अब निकाल करके बताओ सभी लोग तो। हाँ sir, question if one two three, hmm, MTS paid batch का टाइम मेरा शाम को छह बजे, आज शाम छह बजे आप ऐप पर अगर महापैक लिया है एमटीएस का तो जुड़ना, आप लोग को मेरी क्लास लाइव दिखाई देगी, ठीक है। हम्म। हाँ अब देखो, अब ये पासा आप पहले चेक करो, अब ये पासा है कैसा, तब आप आंसर कर पाओगे। देखो आपने देखा सर पांच और दो ये तो सात मिल गया, आपने कहा सर ये तो साधारण पासा है, ये कैसा पासा है मेरे दोस्तों? आपने कहा सर ये तो साधारण ऑर्डिनरी डाइस है, ऑर्डिनरी डाइस बोलो या नॉर्मल डाइस बोलो, बात एक ही है। आपने कहा सर ये तो साधारण पासा है, अब मैंने कहा यार फिर कैसे आंसर बनेगा? अब देखो क्या तीन अपोजिट बन सकता है इस दो के? कभी नहीं बन सकता है, तो ये काट दो। अब आपका आंसर एक भी हो सकता है और छह भी हो सकता है। अब बताओ कि कौन सा आंसर होगा, एक होगा या छह होगा? अब तो डाउट हो गया ना, क्योंकि दो आंसर तो पेपर में लगा नहीं सकते, एक और छह। तो अब इस कंडीशन में आपका आंसर can not determine चला जाएगा। इस कंडीशन में आपका जो आंसर है, हाँ समझ में आई बात, आपका जो आंसर है ऑप्शन नंबर डी बन जाएगा।
देखो मैंने बहुत आराम से सारी चीज बता दी, डाइस क्या होती है, कितने प्रकार की होती है और कैसे आंसर निकाला जाता है, ये सबको समझ में आ गया? क्लियर है यहां तक? एक बार जल्दी से सब लोग कमेंट कर दो, then उसके और एक बार लाइक भी कर दो सेशन को और शेयर भी कर दो, then हम आगे की तरफ बढ़ें। हाँ हम्म क्लियर है? नहीं लेते हैं बेटा, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ हाँ आ जाओ बेटा डॉली, बड़े दिन बाद आई आज तुम यहाँ पर। हाँ चलिए बिल्कुल बिल्कुल क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। अब मैं आप लोग के सामने क्वेश्चंस कराना स्टार्ट करता हूं। तो ये वाला बिल्कुल अच्छे से बेसिक सब कुछ क्लियर हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन सीरीज पर। चलो पहला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, दी गई शीट को मोड़कर एक घन बनाया जाता है। इस तरह निर्मित घन में निम्न से कौन सा अक्षर युग्म विपरीत पृष्ठों पर होगा? विपरीत सतह कैसे निकलती है अब समझना। जब आपकी ये ओपन डाइस होती है तो अपोजिट सरफेस जो होता है, अपोजिट सरफेस जो होता है, जो विपरीत सतह होती है, जो विपरीत सतह होती है वो अल्टरनेट में आती है। वो किस में आती है मेरे दोस्तों? अल्टरनेट में आती है। वो किस में आती है? वो अल्टरनेट में आती है। विपरीत सतह हमेशा अल्टरनेट में आती है, <coughs> अल्टरनेट में आती है, ठीक है, ध्यान समझिएगा इसको। यहां पर देखो तो क्या बोला यहां पर, ध्यान समझिएगा। तो देखो ए का अपोजिट एक सतह छोड़कर आएगा, तो ए का अपोजिट ई आ जाएगा, एफ का अपोजिट डी आ जाएगा और बी का अपोजिट सी आ जाएगा। देखो इसको समझाने के लिए मैं आप लोग को ना एक बॉक्स लेता हूं, एक सेकंड देना। हम्म चलो जैसे ये मिल गया एक छोटा सा डिब्बा। देखो जैसे मान लो थोड़ी देर के लिए हम लोग ये समझ लें ये डाइस है, थोड़ी देर के लिए समझ लें ये डाइस है। अब देखो यहां पर जैसे इस वाले आई के अपोजिट ये वाला आई होगा, देखो ना दोनों आई एक दूसरे के अपोजिट होगा, क्लियर है। इस वाले आई के अपोजिट ये लिखा वाला हिस्सा होगा बिल्कुल, और इस वाले आई के नीचे ये वाला ढक्कन होगा, मानते हो ना। तो जो ये वाली सतह है और ये वाला जो ढक्कन है ये बी और सी की तरह है। ये कैसे बी और सी है, कौन सा, ये वाला और ये वाला जो है ये बी और सी है, ठीक है। अब अगर मैं इस पे लिख तो नहीं पाऊंगा, अगर थोड़ी देर के लिए मान लो ये ई है, ठीक है, ये एफ है, ये वाला आपका ई है, तो देखो ए के अपोजिट क्या आ रहा है, ई आ रहा है ना। एक सतह छोड़कर, एक सतह छोड़कर हमेशा अपोजिट आता है, एक सतह छोड़कर हमेशा क्या आता है मेरे दोस्तों, अपोजिट आता है, ठीक है। तो अब आपको देखना था, देखो तो ए का अपोजिट आपने क्या बताया, ए का अपोजिट आपने बताया, ए का अपोजिट आपने बताया ई आएगा, एफ का अपोजिट आपने बताया डी आएगा और बी का अपोजिट आपने बताया सी आएगा। ऐसे चल रहा है, आ रही बात समझ में? तो बस देख लेते हैं ए का अपोजिट क्या है, ई। क्या ए और ई दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। एफ का अपोजिट डी, ये देखो बाकी सारे क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। क्लियर हुआ सभी लोग को? डन है, ठीक है। चलो अगले में आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर है। आपको निकाल करके बताना है छह के विपरीत क्या आएगा। आपको निकाल करके बताना है छह के विपरीत क्या आएगा। हाँ नहीं बेटा, you can do it, आपने नाम बहुत अच्छा रखा है तो you can do it. आप दोनों चीजों को बहुत अच्छा कर सकते हो एक साथ। सभी लोग मिलकर के पहले एक बार सेशन को लाइक करो यार। इतने लोग लाइव हो लेकिन सेशन को लाइक नहीं कर रहे हो, ये गलत बात नहीं है। इतने लोग यहाँ पर लाइव हैं लेकिन सेशन को लाइक नहीं कर रहे हैं, this is not fair, ठीक है ना। सभी लोग जाओ फटाक से एक बार लाइक करो। लाइक का बटन प्रेस करने में आप लोग को बहुत ज्यादा समय नहीं लगना चाहिए। अब देखो, अब जब ये दो डाइस आई तो आप लोग के दिमाग में ये बात आई होगी कि सर इसको कैसे करें, आपने अभी इसका लॉजिक तो बताया नहीं सर। अभी आपने एक डाइस को सॉल्व करना सिखाया जिसका लॉजिक हमने सीखा और उस हिसाब से हम आंसर कर रहे हैं। अब अगर आपके दो की बात की जाए, दो डाइस की बात की जाए तो वो कैसे आंसर होंगे समझिएगा बहुत ध्यान से, ठीक है। यहां देखो, यहां पर देखिए छह क्या पूछा, पहले इन दोनों में देखो कुछ कॉमन है। यस, आपने कहा सर पांच कॉमन है, तो जब एक सतह कॉमन होती है तो कॉमन वाले को कॉमन वाले के नीचे लिखते हैं और क्लॉकवाइज घुमाते हैं। तो पांच तीन और दो, पांच तीन और दो, यहां देखो पांच एक और चार, पांच एक और चार। अब आई बात छह के अपोजिट पूछा था, किसके अपोजिट पूछा था, छह के। तो जब ऐसे लिखते हैं तो जो नंबर जिसके नीचे आता है वो उसका अपोजिट होता है। जब ऐसे लिखते हैं तो जो नंबर जिसके नीचे आता है वो उसका क्या होता है मेरे दोस्तों, अपोजिट होता है। लेकिन अब समस्या ये आई, देखो पासे में नंबर होते हैं छह, एक दो तीन चार पाँच छह। अब लेकिन ये देखो दो इस्तेमाल हो गया, एक इस्तेमाल हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच भी हो गया, अब क्या बच गया, छह। तो वो किसके अपोजिट जाएगा, जो दोनों में कॉमन है। जो दोनों में कॉमन है वो उसके अपोजिट चला जाएगा जो नंबर दिखाई नहीं दे रहा है। तो छह के अपोजिट पूछा था तो आप सीधे सीधे कह सकते थे कि इसका आंसर पांच हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा। बताओ कोई समस्या किसी को यहां तक क्लियर हो गया सभी को? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अब इसको ट्राई करेंगे। यहां पर बोला है select the dice that can be made by folding the given sheet along the line given on it. बताइए अगर इसको मोड़ा जाए तो कौन सा बनेगा? हाँ बिल्कुल बना सकते हो ऋषिराज, बिल्कुल बना लीजिए। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बना लीजिए, आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन।
हम्म चलो जल्दी जल्दी आंसर करो। डॉली, अच्छा चश्मा है मेरा मस्त, बड़े दिन बाद डॉली, आजकल किस एग्जाम की तैयारी कर रही हो? चलो अब यहां देखो, अब जब भी हम खुले पासे को बंद करते हैं, ध्यान रखना, जब भी हम खुले पासे को बंद करते हैं, खुले पासे को क्या करते हैं, खुले पासे को क्या करते हैं, बंद करते हैं, तो एक बात का ध्यान रखना, विपरीत सतह कभी एक साथ नहीं आती, विपरीत सतह, विपरीत सतह कभी एक साथ नहीं आती है, कभी एक साथ, विपरीत सतह कभी एक साथ नहीं आती, विपरीत सतह कभी एक साथ नहीं आती। समझ में आई बात? कभी भी एक साथ विपरीत सतह नहीं आती है, तो ध्यान से समझिएगा इस चीज को। देखो डॉलर का विपरीत क्या है, एट द रेट है, डॉलर का विपरीत क्या है, एट द रेट। अगर डॉलर और एट द रेट एक साथ दिखेगा तो गलत है। <clears throat> देखो डॉलर एट द रेट नहीं दिख रहा है। चलो परसेंटेज का विपरीत क्या है, हैश है। परसेंटेज का विपरीत क्या है, हैश है। अगर परसेंटेज और हैश एक साथ दिखा तो देखो परसेंटेज और हैश, परसेंटेज और हैश, तो ये दोनों डाइस अब नहीं बन सकती, इस बात की श्योरिटी हमारे को मिल गई है। अब उसके साथ इस एक्सक्लेमेशन का अपोजिट ये ओ है, इस एक्सक्लेमेशन का अपोजिट ओ है, तो एक्सक्लेमेशन का अपोजिट ओ नहीं आ रहा है। अब इससे ये पता चलता है कि आप ए वाली डाइस भी बना सकते हो, क्योंकि देखो डॉलर, डॉलर, हैश और एक्सक्लेमेशन कोई किसी का अपोजिट नहीं है, बन सकती है। At the rate percentage, at the rate percentage और एक्सक्लेमेशन ये भी किसी का अपोजिट नहीं है भी, यानी ए और बी दोनों बनाई जा सकती है। आपका आंसर सी वाला ऑप्शन बन जाएगा, आपका आंसर सी वाला ऑप्शन बन जाएगा। अब बताओ कोई दिक्कत यहां पर, किसी को कोई प्रॉब्लम? अच्छे से समझ में आई बात? बस इस बात का ध्यान रखना, जब भी खुले पासे को बंद किया जाता है तो अपोजिट सरफेस यानी जो विपरीत सतह हमारी होती है वो कभी भी एक साथ नहीं आती। अगर एक साथ आ रही है तो वो गलत हो रहा है आपका, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको ट्राई करिए। तो आपको बताना है कागज की दी गई शीट को मोड़कर निम्न में से कौन सा बॉक्स नहीं बनाया जा सकता। इस नहीं को अंडरलाइन कर दिया है मैंने। ना ना बेटा मानवी नहीं बेटा, ऐसा कुछ भी नहीं। अंशु पटेल बहुत सही, सभी लोग बताइए। हाँ डॉली, और आजकल उसके क्या हाल हैं टीशा के? हाँ बातचीत हो रही है। लो भाई साहब, पापा की चुड़ैल ने तो डाइस भेज दी है, D option, okay D option. Hmm.
अच्छी तरह से आता है, चलो बहुत अच्छी बात है, तो क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए ना। चलो यहां पर आओ, तो देखो दो का अपोजिट क्या है, नौ, तो दो और नौ एक साथ दिख रहे हैं, यहां भी नहीं है। ये देखो दो और नौ एक साथ दिख रहे हैं, जब दो और नौ एक साथ दिख रहे हैं इसका मतलब है कि इस डाइस को हम नहीं बना सकते। अभी मैंने पीछे बताया था जब भी हम खुले पासे को बंद करते हैं तो विपरीत सतहें कभी एक साथ नहीं आती हैं। आई बात समझ में? तो आपका आंसर क्या बन जाएगा मेरे दोस्तों, आपका आंसर बन जाएगा option number B, option number B बन जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बन जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन। सभी लोग मिलकर के एक बार सेशन को शेयर कर दें, ठीक है, और लाइक कर दीजिएगा आपकी इच्छा करे तो। हाँ अच्छा अंशु, ओके, तो नाम क्यों बदल दिया, अंशु सक्सेना, हाँ समझ गया। रितेश, हाँ सर उसको, अच्छा अच्छा ऐसा भी है, तुम्हारा विश्वास तो नहीं उठा है अभी? ओहो कल पेपर था, पेपर लीक हो गया कल पेश बेटा, क्या कर सकते हैं अब। चलिए कोई बात नहीं, अब अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है। हाँ अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अब बोला है अगला क्वेश्चन आपसे कि तीन के अपोजिट निकालना है, किसके, तीन के। लॉजिक वही है आपका जो मैंने आपको सिखाया। देखो दो लॉजिक हैं, एक तो आपने अभी पीछे सीखा एक सतह समान वाला, कौन सा, एक सतह समान वाला। दूसरा एक लॉजिक और है जिसमें दो सतह समान हो जाते हैं, किसमें, जिसमें दो सतह क्या हो जाते हैं, समान। अगर दो सतह समान होती हैं तो जो कॉमन वाले उनको काट दो और जो बच जाता है वो एक दूसरे के अपोजिट हो जाता है। जैसे यहाँ देखो तीन के अपोजिट पूछा है, तीन देखो यहाँ है और तीन देखो यहाँ है। इसका मतलब ये हुआ कि आप कभी इन दोनों को कंपेयर मत करना। पहली चीज सुन लो, जिसका अपोजिट पूछा जाता है कभी भी उसको हम कॉमन नहीं लेते ऐसी डाइस में जिसका अपोजिट पूछा गया, ठीक है। तो अब इसका मतलब या तो मैं इस पहले दूसरे से आंसर निकालूंगा या तो इस वाले से। तो मैंने देखा इन दोनों में दो और चार कॉमन है, दो और चार, दो और चार काट दो, तो तीन का विपरीत सीधे सीधे क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। तीन का विपरीत सीधे सीधे क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। हाँ ठीक है ना, आई बात समझ में। इसीलिए कहता हूं रेगुलर पढ़ते रहो, एक एक चीज कवर होगी। और आपके एमटीएस के एग्जाम में भी इस प्लेलिस्ट को आप फॉलो कर लो, आपके सारे चैप्टर भी कवर हो जाएंगे और आप एमटीएस के एग्जाम के लिए रीजनिंग को तैयार भी कर लोगे। रीजनिंग करके आ जाना पूरी की पूरी, आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे और आपका सेशन टू चेक होगा, क्योंकि सेशन टू से मेरिट बनेगी, इसलिए पहले आपको जरूरी है कि यहाँ पर अच्छे से नंबर लेकर आ जाओ। हाँ जी बेटा रितेश, हाँ डन डन डन। आजकारी हाँ से।
Thank you बेटा डॉली। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए अब आपसे पूछा है, ध्यान सुनिएगा, एक पासे की तीन बार एक ही क्रम में घुमाया जाता है, स्थितियां उनकी दो स्थितियां x1 x2 दी गई हैं, निम्नलिखित विकल्पों में से अगली संभावित स्थिति क्या होगी, यानी नेक्स्ट वाला कौन सा बनेगा, कैसे निकाला जाए। आईबी के लिए भी कर सकते हो। हाँ तुम्हारा पेपर कब है सोनू? हाँ जी, चार छियानवे नौ एक सौ इकसठ, हाँ डन है। चलो देखते हैं, एक क्वेश्चन सोनू ने पूछा है, आप सब लोग ट्राई करेंगे यहां पर साथ में। चार छियानवे, हम्म, उसके बाद तेरह अगला, और उसके बाद नौ एक सौ इकसठ, हम्म ये है, ये सोनू ने भी एक क्वेश्चन पूछा है, ठीक है, डन है, ठीक है। तब तक हम और चीजों को करते रहते हैं, आप लोग इसको भी ट्राई करिएगा। हाँ अब यहां पर देखिए, यहां पर जब हम लोग बात करने की कोशिश करते हैं तो पहले आप अपोजिट निकालो। देखो एक और तीन, एक और तीन, तो दो का अपोजिट क्या हो जाएगा पांच, तो दो का अपोजिट क्या हो गया पांच। आपको बताना है नेक्स्ट वाला क्या बनेगा। तो इधर देखो, अब जब दो का अपोजिट पांच है तो दो का अपोजिट पांच इस डाइस में आ रहा है, गलत है। दो का अपोजिट पांच है इस डाइस में आ रहा है, गलत है, ठीक है। अब आगे की तरफ देखते हैं, अगर हम इसमें देखने की कोशिश करें तो तीन दो, तो इसमें काटोगे तीन और दो, तीन और दो काट दोगे तो छः का अपोजिट क्या आ जाएगा एक, तो छः का अपोजिट क्या हो गया एक, छः का एक। अब यहाँ देखो छः का एक तो नहीं आ रहा, अब जो नंबर बच गया है वो बचा है तीन और चार, वो बच गया है तीन और चार, यही बचा है ना। देखो तीन और चार, तो तीन का अपोजिट क्या हो जाएगा चार हो जाएगा। <clears throat> अब आपके पास जो नंबर्स आ रहे हैं यहाँ पर देख लो, अगर मैं पहले और आखिरी को लूँ, तीन और तीन क्लॉकवाइज घुमाऊं तो तीन छः दो, तीन छः दो और तीन एक पाँच, तीन एक और पाँच, तो तीन का अपोजिट तो वही चार ही आ जाएगा, ठीक है। पहले और आखिरी से भी करके देख लिया, सारे अपोजिट अपन ने निकाल लिए। अब हमारे को देखना है यहाँ पर कौन सा वाला आंसर बन सकता है। चलो यहाँ पर आओ, इधर देखो यहाँ पर। अब अगर हम लोग यहाँ पर एक और चीज देखने की कोशिश करें, देखो मैं आपको दो चीजों से आंसर निकाल के बताऊंगा। अब देखो तीन छः पाँच, तीन छः पाँच, देखो ये रहा पाँच, ये रहा छः, ये रहा तीन, यानी ये भी आंसर बन सकता है, ठीक है। यहां देखने की कोशिश करने की अगर हम लोग कोशिश करें तो चार दो और छः, चार दो और छः, तो छः हो गया, आ, चार हो गया और दो हो गया, यानी यहां से भी बन सकता है। अब बताइए जब आपको, हाँ अब आप बताओ कि इसमें से कैसे रिस्पॉन्स बनाया जाए, क्योंकि अब आपको तो सारी चीजें दिख रही हैं। अब ये इनमें से भी कोई अपोजिट नहीं हो रहा, इनमें से भी कोई अपोजिट नहीं हो रहा, तो अब कैसे आंसर निकलेगा, कोई बताएगा? हाँ जी।
<laughs> सही बात है। अब बताइए, जो बहुत देर से सब लोग कह रहे थे कि सर आसान हो गया, सब आसान हो गया, हमने सब कर लिया, अब बता सकता है कोई कि कैसे रिस्पॉन्स बनेगा? क्योंकि देखो इस वाले में देखें तो तीन और दो कॉमन रखा, छः की जगह एक आया। फिर इस वाले में देखो तो तीन और एक कॉमन रखा और हमारा देख रहे हो आप लोग, अब आप लोग रोटेशन समझना पड़ेगा। इधर देखो ये दोनों नंबर यहां रखा, एक नंबर बदला। फिर देखो ये देखो यहां पर देखो तीन और दो हो गया, तो अब अगले में देखो यहां पर तो ये देखो तीन और एक, तो तीन एक और ऐसे हो गया और बाकी ऐसे रहा। अब अगले में क्या जाएगा, अब उस चीज को देखने की कोशिश करो यहां पर जल्दी से। तो अब यहां पर देखो ये तीन रहेगा और अगले में जब अगली डाइस बनेगी तो ये वाला तीन और ये पांच यहाँ आ जाएगा। तो देखो तीन और पांच यहाँ आ रहा है, इसका मतलब ये वाला गलत है, आपका आंसर बी वाला बन जाएगा। और ऐसे ही क्वेश्चन में आप पेपर में कंफ्यूज हो जाओगे। देखो मैंने आपको बताया, ये देखो ये रोटेट हुआ, तीन और दो उठ के यहाँ गया। ऐसे यहाँ देखो अगले में देखने की कोशिश करो, तीन और एक में एक उठ के यहाँ चला गया, तो तीन और पाँच में पाँच उठ के यहाँ चला जाएगा, पाँच उठ के यहाँ जाएगा, तो इस वाले में नहीं है, आपका आंसर बी वाला आएगा। देख लो ध्यान से, रोटेट हो रहा है, ये दो उठ के यहाँ गया, ये एक उठ के यहाँ गया, देखो ना ये दो यहाँ से यहाँ आया, ये एक यहाँ से आया, तो ये पांच उठ के यहाँ से यहाँ आएगा। यहाँ आने का मतलब है इस वाले ऑप्शन में बनेगा। अगेन समझ में आई बात? इसीलिए कहता हूं क्लास करना शुरू कर दो रेगुलर बेसिस पर। हाँ अभी क्लियर हो गया, समझ गए? हाँ यू टर्न करके जो भी कहना है, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, निकालो इसको। हाँ अगला वाला नहीं, लास्ट वाला नहीं समझ में आया? अरे मैंने कहा इधर देखो, देखो तीन यही था, तीन यही था, तीन यही था, तो अगली जो डाइस बनेगी उसमें भी तीन यही आएगा, ठीक है। पहली चीज तो ये समझो, पांच और दो से ये काट दिया, ये काट दिया, ये तो हमने काट दिया। अब समझना, देखो ये वाला दो उठ के अगले में यहाँ बना, क्योंकि घुमा रहे ना, यहाँ बोला है एक ही पासे की तीन बार एक ही क्रम में घुमाया जाता है, तीन बार एक ही क्रम में घुमाया जाता है। उनकी दो स्थितियां दी गई, निम्न में से अगली आने वाली संभावित स्थिति, यानी अगली बार जब हम घुमाएंगे तो कौन सा बनेगा वो बताना था। तो अब देखो ये वाला दो यहाँ से, ये वाला एक यहाँ से उठ के यहाँ पे, तो ये वाला पांच यहाँ से उठ के ऊपर, तो देखो तीन और पांच इसमें गया, बाकी आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। अब बताओ जो जो इतनी देर से कहे थे अरे बड़ा आसान है, वो आसान वाले कहाँ गए? हाँ अब बताओ वो आसान वाले कहाँ चले गए? उनको तो जवाब करना था ना यहाँ पर। हाँ हाँ।
चलो ध्यान से देखो यहां पर अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बोला है कौन सी संख्या मौजूद होगी तीन के अपोजिट, तो तीन के अपोजिट क्या आ जाएगा, एक सतह छोड़कर दो आ जाएगा। तीन की जगह पे क्या आ जाएगा, एक सतह छोड़कर दो आ जाएगा। अगला क्वेश्चन निकालिए तो डॉलर के अपोजिट क्या आएगा जी। हाँ सोनू तुम्हारा वाला क्वेश्चन कहाँ गया, तीन के विपरीत तो निकल गया। सोनू का क्वेश्चन, हाँ जी चार छियानवे। अब सब लोग किसी ने बताया नहीं, चार छियानवे। हाँ सोनम बताओ आंसर बताओ किट्टू, बाकी सब लोग जितने लोग हैं आंसर निकालिए। चार छियानवे है, ऐसे ही नौ एक सौ इकसठ है, नौ एक सौ इकसठ है, तो आपको निकालना है तेरह, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ पर देखने की कोशिश करें, स्क्वायर करके दुगना करने से तो बात नहीं बन रही है। नौ छः पंद्रह हो गया। हम्म देखो दो आपके पास सामने दो क्वेश्चंस हैं। हाँ जी कोई ऑप्शन है बेटा सोनू? हाँ जी बिल्कुल मैं ले आया हूं इसीलिए। चलो यहां पर आओ, यहां पर पूछा एंड के अपोजिट, तो एंड के अपोजिट आ जाएगा डॉलर, एंड के अपोजिट आ जाएगा डॉलर जी, डन है। चलो ये आंसर तो सब लोगों ने कर लिया। अब यहां पर देखकर बताओ कि क्या रिस्पॉन्स बनेगा, यहां पर देखकर बताइए कि क्या रिस्पॉन्स आएगा। एनीबडी? हाँ बी आंसर, वो तो डाइस वाला आप लोगों ने कर लिया और बिल्कुल सही आंसर आया है। चलिए एक आरसी राठौड़ ने किया है 249, सबका अलग अलग आंसर आने लगा है। हम्म हम्म बीस चौके अस्सी। हम्म हम्म अगर हम यहां पर दे चौबीस चौके हो जाएगा ना, लेकिन ये भाग नहीं होगा। तेरह से ऐसे अगर हम लोग करें तो स्क्वायर, हाँ जी देखो क्या हम ऐसा कह सकते हैं, इधर देखो जैसे इस वाले में जो बात समझ आ रही थी कि नौ का स्क्वायर इंटू दो और माइनस एक, तो नौ का स्क्वायर इक्यासी गुणे दो कर देंगे तो एक सौ बासठ और माइनस एक कर देंगे तो एक सौ इकसठ, तो तेरह का वन सिक्सटी नाइन इंटू दो और माइनस एक कर दो तो नौ दुनिया अट्ठारह का आठ, फिर एक हासिल लग गया, छः दुनी बारह तेरह तीन, फिर एक हासिल लग गया, दो एक कम दो एक तीन, थ्री थ्री एट, हाँ माइनस एक कर देंगे तो थ्री थ्री सेवन हो सकता है। ऐसा अगर ऑप्शन दिया हो बेटा तो सोनू ऐसा कर सकते हैं।
क्लियर हो गया। एक तो ये लॉजिक बना सकते हैं जो पहले में हिट एंड ट्रायल में नहीं लगा, लेकिन हमने इसके बिहाफ पर हिट एंड ट्रायल मारा कि स्क्वायर करके इंटू टू करो माइनस एक कर दो, इस एक के हिसाब से हमने हिट एंड ट्रायल मार दिया, ठीक है। बाकी अगर ऑप्शन होता तो हम और अच्छे से कर पाते, ठीक है। सोनू एक तो लॉजिक ये लगा सकते हैं जो एक में अप्लाई हो रहा था, और कई बार ऐसा होता है कि हम एक से हिट एंड ट्रायल मारते हैं और वो सही हो जाता है। हाँ चलिए, क्योंकि इनमें ना बेटा जो ये एनालॉगी के क्वेश्चंस होते हैं, सीरीज के लॉजिक्स होते हैं, ये बहुत सारे होते हैं, इसीलिए आपने देखा होगा मैक्सिमम टाइम मैं ऑप्शंस लेकर आता हूँ, इन चैप्टर्स में बिना ऑप्शन के नहीं आता हूँ। चलो अगला क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर आ गई है, आ गया है। आपसे बोला है कि कौन सा बनाया जा सकता है। बनाया सकने मतलब तीन का अपोजिट छः है, तो तीन और छः साथ आएगा तो नहीं बनेगा। तीन और छः देखो साथ है ना, ये वाला नहीं बन सकता। एक का अपोजिट चार है, एक और चार एक साथ है, नहीं बन सकता। आ, फिर उसके बाद आ, दो का अपोजिट पाँच है, दो और पाँच नहीं है, बी और सी बन सकता है, तो बी और सी बोले तो ऑप्शन नंबर डी वाला आंसर बन जाएगा। क्लियर हुआ सभी को? Option number D. ज्यादातर जो हार्ड होते हैं एनालॉगी के वो नंबर और वर्ड के, लेटर नहीं होता कभी भी हार्ड। बताइए कौन सा वाला बनाया जा सकता है, निकाल करके बताना है। हाँ हम्म अच्छा, सोनू कह रहा है कि लॉजिक कुछ ऐसा था उस क्वेश्चन का कि स्क्वायर करके प्लस अस्सी। अब ये तो वही कहा ना मैंने, ऑप्शन के हिसाब से हिट एंड ट्रायल मारा सकता था कि जैसे चार का स्क्वायर और प्लस अस्सी करें तो चार का स्क्वायर कितना है सोलह, और प्लस अस्सी कर देंगे तो कितना आ जाएगा, छियानवे आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही तेरह का स्क्वायर और प्लस अस्सी <coughs> तो तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन और प्लस अस्सी कर देते तो नौ आठ छः चौदह चार, फिर एक हासिल लग गया, ये टू फोर्टी नाइन। लेकिन ये टोटली बेस्ड ऑन ऑप्शन बेटा सोनू, ठीक है। हाँ जी, तो इसीलिए आप लोग जो है आराम से शेयर वेयर करके ग्रुप में सॉल्व कर लिया करो, और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करो, वहां पे मैं लाइव आके आप लोगों से हालचाल लेता रहता हूँ, ठीक है। चलिए यहां पर आ जाइए, देखिए और बताइएगा। <clears throat> बोला है रेखाओं पर मोड़कर बनाया जा सकता है, तो देखो टू का अपोजिट फोर, <coughs> टू और फोर जय माता दी, वन का सिक्स, वन का सिक्स, थ्री का फाइव, थ्री का अपोजिट फाइव है, नहीं बन सकता, ये भी नहीं बन सकता। आपका आंसर ओनली सी है, यानी आपका ऑप्शन बी। पता है यहाँ पर गलती क्या होती है, ओनली सी दिखते ही हम सी वाले ऑप्शन की तरफ भाग जाते हैं, बट इस बात का ध्यान देना कि वो किस ऑप्शन की बात कर रहा है, बट इस बात का ध्यान देना कि वो किस ऑप्शन की बात कर रहा है, उस ऑप्शन के हिसाब से आंसर करिएगा। तो your answer will be option number B हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन, इसको निकालो, इसमें से बताओ तो कौन सा वाला बनाया जा सकता है। हाँ हाँ अमरेश पटेल, आ, सोनू बता देगा, सोनू से पूछ लो। <coughs> चलो देखो यहां पर बी का अपोजिट है एच, तो बी और एच कहीं नहीं, एक्स का के, एक्स का के, एक्स का के है, नहीं बन सकता। उसके बाद एल का अपोजिट ओ, एल का अपोजिट ओ नहीं है, इसका मतलब ए बी और सी ये तीनों बन सकता है आपका आंसर। ए बी और सी तीनों बन सकता है, यानी आपका ऑप्शन चला जाएगा आंसर नंबर डी, ऑप्शन चला जाएगा डी, आंसर नंबर डी आपका फाइनल आंसर बन जाएगा। चलो अगला देखिएगा, पांच के अपोजिट निकाल करके बताइए कौन सा वाला बनेगा। कल का टॉपिक है कैलेंडर, तो आप लोगों को जितने लोगों को कैलेंडर में प्रॉब्लम होती है कल दोपहर दो बजे की क्लास में, और हाँ सुन लो, जितने भी दोस्त हमारे एमटीएस के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जितने भी दोस्त हमारे एमटीएस के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सुबह दस बजे क्लास रहेगी मेरी, सुबह दस बजे आप लोग उस क्लास से जुड़िए। और एक बज के पचास मिनट पर, एक बज के पचास मिनट पर सेम सेशन रहेगा, एक बज के पचास मिनट पर सेम सेशन रहेगा एक, समझ में आ रही बात, सेम सेशन। चलो आ जाइए यहां पर देखिए और बताइए, ठीक है ना। हाँ तो कल की क्लास में जरूर आप सब लोग अपने कैलेंडर के दुख को, दर्द को, किडनी, पेट, लीवर, जहां दर्द है वो सब दूर करिएगा। यहां पर आपसे पूछा है पांच के अपोजिट क्या आएगा, तो पांच के अपोजिट हो जाएगा नौ, पांच के अपोजिट हो जाएगा नौ, यानी ऑप्शन नंबर ए बन जाएगा। अब निकालो, बोला है अक्षर A B C D E और एफ से अंकित एक ही पासे की दो अलग अलग स्थितियां दर्शाई गई हैं। उस अक्षर का चयन करें जो ए के अपोजिट आएगा। ए के अपोजिट वाला अक्षर क्या होगा, ए के अपोजिट वाला अक्षर कौन सा या क्या होगा, निकाल करके बताना है आप लोग को। <clears throat> बताइए। जी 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 जी। अब यहां पर अगर आप देखने की कोशिश करें तो इन दोनों में कॉमन दिख रहा है ई। आपको वैसे आंसर दिख गया होगा कि ए जो है वो ई के अपोजिट आएगा, हाँ, लेकिन आ, नहीं, कॉमन वाला देखते तो वैसे उसने ए के पूछा, ए तो दिख रहा है। अगर नहीं दिख रहा होता तो ई के अपोजिट अगर पूछा जाता तो दो अक्षर नहीं दिख रहा है, that is सी। अगर ई के अपोजिट पूछ लेता कि ई के अपोजिट क्या आएगा तो आपका आंसर आ जाता सी। ओरल करने का तरीका, बट यहां देखो क्लॉकवाइज घुमाना पड़ेगा क्योंकि ई कॉमन है। <coughs> E D A, E D A और E B F, E B और एफ। तो ई का अपोजिट क्या हो जाएगा, ई का अपोजिट क्या हो जाएगा, सी। वैसे उसने ए का अपोजिट पूछा था, आपका आंसर आ गया that is B option F, that is B option F, that is B option F. अगला क्वेश्चन, तीन के अपोजिट। बेटा बारिश तो कल यहां भी, कल से गुड़गांव में लगातार बारिश हो रही है जी बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, तीन के अपोजिट क्या आएगा। अब देखो तीन के अपोजिट निकालना है हमारे को, तीन के अपोजिट निकालना है। तीन कहाँ है, यहाँ है, और तीन कहीं है नहीं है। चार और दो कॉमन है, ये देखो चार और दो, चार और दो, तीन के अपोजिट साफ साफ दिख रहा है, क्या आ जाएगा मेरे सिरों, तीन के अपोजिट आ जाएगा छह। सबसे पहले दो सतह समान वाला लॉजिक लगाया करो। <coughs> सबसे पहले दो surface common, two surface common वाला लॉजिक लगाओ और उसके हिसाब से आंसर करने की कोशिश करो। <coughs> पूछा है आपसे कौन सा फलक आर से सटा हुआ नहीं हो सकता, यानी आर से सटा हुआ नहीं हो सकता तो आर के अपोजिट क्या नहीं होगा वो निकाल करके बताना है। आर के अपोजिट क्या नहीं होगा या क्या होगा। <clears throat> बोला है, बोला है यहां पर when the following figure is folded to from a box which face cannot be adjacent to R, R के अपोजिट, मतलब आर का पड़ोसी कौन नहीं होगा। देखो एक बात बताओ, जब आर का पड़ोसी पूछा है, आर का पड़ोसी कौन सा नहीं होगा, तो इसका मतलब <coughs> जो आर के विपरीत होगा, जो आर के विपरीत होगा वो कभी भी आर के पड़ोस में नहीं आएगा। क्योंकि देखो सीधी सी बात है, अगर मेरे इस हाथ के अपोजिट ये है तो इसका मतलब ये कभी भी इसका पड़ोसी नहीं बन सकता। आई बात समझ में? तो आर का विपरीत क्या है, आर का विपरीत, देख लो क्वेश्चन की लैंग्वेज देख लो बेटा, ऐसे ही चीजें आप लोगों के एग्जाम में पूछी जाएंगी। <clears throat> अगला क्वेश्चन निकालिए।
हम्म जल्दी जल्दी निकालिए और बताइए। डन है बेटा। आशीष मिश्रा, ट्वेल्थ के बाद आप आराम से फॉर्म भर सकते हो टेन प्लस टू का। वैसे अभी मौका है दसवीं वाले एमटीएस के फॉर्म को भरने का, जिसमें बारह हजार पाँच सौ तेईस वैकेंसीज है। अच्छा नंबर है, फॉर्म भरो और जॉब लो पहले, ठीक है। चलो देखो यहाँ पर बोला है कि मोड़कर बनाया जा सकता है, जिसे हम बना सकते हैं वो। तो देखो दो का अपोजिट एक है, देखो दो का अपोजिट एक साथ दिखा काट दो, चार का अपोजिट तीन है, चार का अपोजिट तीन नहीं है, छह का अपोजिट पाँच है, छह का अपोजिट पाँच है, ये भी नहीं बन सकता। तो आपका आंसर ए एंड सी बन सकता है। तो आपका आंसर क्या बन जाएगा, डी वाला बन जाएगा, ए एंड सी बन सकता है। <clears throat> अगला और बता दीजिए सेवनटीन नंबर। हाँ जी, हम्म नहीं नहीं बेटा, हम लोग आ, साइबर पार्क, साइबर पार्क, ठीक है, हाँ थर्टी नाइन। चलिए देखिए यहां पर बोला है कौन सा वाला बनाया जा सकता है। तो देखो तीन का अपोजिट चार है, तीन और चार अगर साथ दिखा तो काट दो, काट दो, ये नहीं बन सकता। एक का अपोजिट दो है, <coughs> पांच का अपोजिट छह है, नहीं है, तो आपका आंसर ए और बी बन सकता है, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन आप लोग के लिए एच डब्ल्यू है। ये क्वेश्चन आप लोग के लिए क्या है मेरे दोस्तों, एच डब्ल्यू है। इस क्वेश्चन का आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। <clears throat> आप सभी दोस्तों को मैं बता दूं कि आप सभी लोग एसएससी एमटीएस की बारह हजार पाँच सौ तेईस पदों के लिए, पद के लिए या पदों के लिए भैया फॉर्म भर दो। टेंथ पास मांगा है, दसवीं पास मांगा है, आपके पास फॉर्म भरने में के लिए ज़्यादा समय अब नहीं बचा है। लास्ट डेट का इंतज़ार मत करो, क्योंकि आखिरी एक हफ्ते में वेबसाइट बहुत दिक्कत करती है। <clears throat> मेरे साथ तैयारी करना चाहते हो रीजनिंग की, मेरे साथ रीजनिंग की तैयारी करना चाहते हो तो रोज़ शाम छः बजे, रोज़ शाम छः बजे ऐप पर, रोज़ शाम छः बजे कहाँ पर, ऐप पर लाइव क्लास चलती है। ऐप पर क्या चलती है, लाइव क्लास चलती है मेरी, ठीक है। बस आप लोग को अगर जुड़ना है तो वाई फोर सिक्स वन इसी कूपन कोड का इस्तेमाल करना होगा, इसी कूपन कोड का इस्तेमाल करना होगा। और इस कूपन कोड को लगाते ही यह बैच आप लोग को मात्र आठ सौ पचास रुपये में मिल जाएगा। और ये सत्ताईस तारीख वाला बैच इसी के अंदर मिल जाएगा, डबल वैलिडिटी मिल जाएगी, यानी बारह प्लस बारह महीने के लिए आपको ये बैच मिल जाएगा, जिसमें एक सौ आठ टेस्ट सीरीज यानी न्यू पैटर्न जो बना है उसकी टेस्ट सीरीज इसमें अपलोड हो चुकी है। हमने जो पहले पढ़ा रखा है उसकी सारी की सारी रिकॉर्डेड वीडियोस इसमें हैं। उसके बाद आप लोग की जो ई बुक्स हैं, ई बुक्स क्या होती हैं, जैसे रीजनिंग की, मैथ्स की, जीएस की और इंग्लिश की, इन सब का ई बुक, ई बुक मतलब पीडीएफ फॉर्मेट, जो किताब होती है ना उसका पीडीएफ फॉर्मेट। हाँ नहीं नहीं बेटा, ये तो हुडा सिटी मेट्रो के पास है। <clears throat> समझ गए? तो ये सारी चीजें और लाइव क्लास मिलेगी। तो रीजनिंग रोज शाम छह बजे ऐप पर इस महापैक में मेरी लाइव क्लास चलती है रीजनिंग की। आज शाम छह बजे भी मैं आपसे मुलाकात करना चाहूंगा। अगर आप सब लोग जाकर मेरा कूपन कोड Y four six one लगाकर अगर आप इस बैच से जुड़ जाते हैं तो, अगर आप इससे जुड़ जाते हैं तो आप आराम से जुड़ के इस बैच को लेकर शाम को छह बजे मेरी क्लास से जुड़ सकते हैं। अगर आप टेस्ट सीरीज लें, बुक्स मंगाना चाहते हैं तो Y four six one S code का इस्तेमाल करना पड़ेगा आपको। समझ में आ रही बात? चलिए, अगर आप जीएस की ये बुक भी मंगाना चाहते हैं पवन सर आशुतोष सर की, तो Y four six one S code लगाकर आप इस बुक को भी ऑर्डर कर सकते हैं। वैसे महापैक अगर आपने SSC का ले लिया तो C G L, C H S L, M T S, G D सारे बैचेस के अंदर अगले दो साल के लिए मात्र अट्ठाईस सौ पचास रुपये में मिल जाएगा। कैसे? वाई चार सौ इकसठ कोड लगाने पर, वाई चार सौ इकसठ इस कोड को लगाने पर यह बैच भी आपको मिल जाएगा। अगर आप CHSL के एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो, फाइनल टच देना चाहते हो, तो इस बैच पर भी चल रही है डबल वैलिडिटी, जिसमें टेस्ट सीरीज और लाइव क्लास दोनों चीज़ें आपको मिल जाएंगी। और साथ ही साथ अगर आईबी का फॉर्म आप भर चुके हैं तो Y four six one code लगाकर आईबी के इस बैच से जुड़िए मात्र सात सौ पैंतीस रुपये में, मात्र सात सौ पैंतीस रुपये में। तो आप लोग को adda247.com की वेबसाइट पर जाना है। समझ गए मेरे दोस्तों? डन है। तो आप लोगों को क्या करना है सुन लो, आप लोगों को क्या करना है सुनिए, आप लोगों को adda247.com पे जाना है। जैसे यहाँ पहुंचोगे ये रहा, यहाँ ऑल कोर्सेज पर जाइए, यहाँ SSC पर जाइए, ये है एमटीएस, यहाँ पर जाइए, देखो महापैक पर डबल वैलिडिटी दिख रही है, इसमें टेस्ट सीरीज लाइव क्लास। कोई डाउट हो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर लेना। देखो टेस्ट सीरीज 143 हो गई, टेस्ट सीरीज और बढ़ रही हैं, इसमें डेली टेस्ट सीरीज ऐड होती जाएंगी, बढ़ती रहेंगी। तो वाई चार सौ इकसठ अप्लाई करते ही देखो ये नौ सौ उन्नीस दिख रहा है, ऐप से खरीद लेना कॉइन्स लगा के, ऐप से खरीद लेना कॉइन्स लगा के, तो ये आठ सौ पचास रुपये का हो जाएगा। वाई चार सौ इकसठ यही कूपन कोड लगाना है। Recorded class, test series, new pattern वाली, न्यू पैटर्न वाली टेस्ट सीरीज आप लोग को मिल जाएगी। और ये देखो ई बुक लाइव क्लास, ठीक है। बस कूपन कोड वाई चार सौ इकसठ। आज शाम छह बजे मैं आप लोगों के साथ मुलाकात करूंगा, ठीक है। तो चलिए फिर आज के लिए इतना रखते हैं। मस्त रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। बाकी आप लोगों से मुलाकात मैं करता रहूंगा और कल सुबह दस बजे भी आप लोग मेरे से मुलाकात करेंगे, ठीक है, कल सुबह दस बजे। Thank you so much. हाँ, दोनों पेपर मनीष एक ही दिन होंगे।